हाई एवरीबन केसे हूँ आप सभी लोग आयोब आप लोग अच्छे होंगे मैं हुरा हुल जैस्वाल हैं स्वागत करता हूँ आप सभी एक बर फिर हमारे यूटूब चैनल जे आर टूटोरियल्स में फ्रेंड्स आज अगेन आपके सामने एक साइंस का लेक्चर वीडियो लेकर आगे हो दोस्तों जिसमें हम बनने वाले हमारा एट स्टैंडर के साइंस सब्जेक का एक निव चाप्टर एक फ्रेश चाप्टर आगेन आपके लिए शुड़वात करने जारे दोस्तों जिसका नाम है चाप्टर नंबर 18 एको सिस्टम आगर चाप्टर में विड्यां के टो आगर अपको यह उत्ना प्यार देना है दोस्तों वेडियो को रेगुलरली देखना है, एक बार देखो, दो बार देखो, रिपीटेड वीडियो देखोगे, बार-बार देखोगे, तो आपको conception knowledge बार-बार clear होगा और आप उसको life time भूलोगे नहीं, ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखना है, स्वारी माफ कीज़ेगा आप स्वड हारे जीव है, वो एक दूसरे के उपर dependent है, चाहे हम बात करें, ऐसे कि oxygen हो गया, ये सब जो चीज़े होती है, वो help करतें, आप पनी हो गया, ठीक है? तो इस सब के बारे मैं चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम लोग का जो ecosystem है, तो इसका हम लोग एक brief classification देखेंगे, तो अगर मैं बात करूँ हमारे ecosystem की दोस्तों, तो ecosystem mainly जैसे मैंने आपको बोला, कि दो हिस्सों में mainly क्या होता है, ecosystem हमारे divided है, तो सबसे पहला जो system मुझे लगता है दोस्तों, वो है abiotic factors, ठीक है न, जो मैंने आपको बताया, अभी abiotic factors, एंद दूसरा, जो सबसे बड़ा इत तरीके से आप बोल सकते हो, factor माना जाता है, वो है biotic factor, यानि जिन्दा चीज, ठीक है न, abiotic factor, अब इनके भी classification बहुत ही ज़्यादा डीप में है, यह यानि वो चीज है तो, लेकिन chemical ही कही ने कही वो factors जो है, वो असर डालते है अपना, ठीक है, तो यह जो physical है या फिर chemical की अगर बात पर तो physical जो चीज हमें दिखेगा, वो सीधा-सीधा हो जाएगा, तो physical में अगर मैं बात करूँ तो उसमें क्या आ जाएगा, आपका हवा जाएगा, air, water हो गया, ठीक है, अवा, पानी, ठीक है, air, water, फिर आपके minerals आ जाते हैं इसके अंदर, ठीक है, minerals हो गया, ठीक है, फिर oils हो गया, ठीक है, यह सबी चीज हो गया, और साथी में बात करें, सबसे important is sunlight, जो plants इस्तेमाल करते हैं अपने खाना बनाने के लिए, तो य हम इस्तेमाल करते हैं जिन्दा रहने के लिए, हम मतलब, चाहे वो human being हो, चाहे वो plants हो, चाहे वो animals हो, वो ही अगर हमें chemical की बात करो, तो chemical भी जो है, वो दो हिस्सों में divide होता है, फिर से, तो यह जो होता है, एक जो हिस्सा होता है, वो होता है inorganic, ठीक है, एक जो हिस्सा ह होती है, जिसमें carbon का present होता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते है, organic बोलते हैं, तो जैसे कि आप जो भी खाते हो, आपको उससे क्या मिलता है, nutrients मिलता है, लेकि nutrients के अंदर क्या होता है, बेसिकली वो क्या होता है, carbohydrates होते है, आप चाहल खाओगे, तो carbohydrates मिलेगा, रोटी होता है, क्यों, organic मतलब होता है, जिसके अंदर carbon होता है, तो यह जितने में चीज़े होती है, carbohydrates, protein, fats, इसमें carbon present होता है, correct है, तो that's why it is called as the organic component, और इन और इन और जाओगे जाओगे ना, तो chemistry में आपको दो पार्ट आ जाएंगे, एक होगा organic chemistry, दूसरा होगा, इन और इन और carbon होगा, और in organic chemistry मतलब आपको पता चल जगा यहाँ पर, जैसे कि इसके अंदर hydrogen present हो, hydrogen हो, oxygen हो, और इसके अदावा बहुत सारे elements हो सकते है, अगर मैं यह आपे लिखने के लिए space तो नहीं है, लेकिन अगर मैं बात करू, hydrogen, oxygen, nitrogen, calcium, iron, potassium, sodium, यह सभी चीज़ क्या आजाएंगे इसके अंदर आजाएंगे, ठीक है, तो यह हो गया, सबसे basic type का classification किसके लिए हो गया, यह abiotic factors के लिए हो गया, ठीक है, लेकिन वही अगर मैं biotic factors की बात तो, biotic factors भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर expand है, तो biotic factors आगें, तील हिस्सों में divide होते हैं, तो सबसे पहला जो हिस्स दूसरे मुझे लगते हैं, जो producers को खाएंगे, यानि consume करेंगे, तो उसको मैं बोलूँगा, दोस्तो consumers, तीसरा जो होता है, कि consumer जब producers को खाएंगे, consume करने के लिए, फिर भी पूरा नहीं खतम कर पाएंगे, तो उसको खतम करने के लिए, एक और चीज होते हैं, जिसको बोल होता है, plants, यानि कि जो भी ऐसे जीव, जो चीज produce कर सकते हैं, तो human beings या फिर animal produce नहीं कर सकते हैं, वो खाते हैं, किसी और का लेके, लेकिन plants ही एक ऐसे जीव है, जो अपने sunlight का इस्तिमाल करते हैं, ठीके, that is, plants इस्तिमाल करता है, air का, that is, carbon dioxide का, sunlight का, तो यह क्या करता है, abiot इस्तिमाल करता है, लेकिन वो चीज़े produce करता है, खाना जो है, food जो है, वो produce कर सकता है, that's why यह इसके category में आ गया, लेकिन वोई consumers की अगर बात करें, तो consumers में भी क्या आ जाते हैं, दोस्तो, categories आ जाते हैं, जिसमें आपका consumers में basically जो होते हैं, वो होते हैं, animals, consumers में कोन आ जा जाता है, एक ऐसे animals होते हैं, जो क्या करते हैं, बहुत ही basic तोरते खाते हैं, जैसे कि कोई plants है, तो plants को खाने वाले जो सबसे basic animal रहेंगे, वो रहेंगे primary consumer, यानि कि जो घास फूस खाते हैं, plants को खाते हैं, जैसे कि आपके cow हो गई, buffalo हो गई, goat हो गई, deer हो गई, elephants हो गई, ये कुछ ऐसे animals होते हैं, छोटे-छोटे, grass opers, frogs, ये सभी चीज़ क्या काते हैं, plants को खाते हैं, कीडे, कीडे बोल रहें, सरी, मास कीज़ेगा मुझे primary consumers, जो ये सब plants को खाते हैं, जैसे मैंने example अभी बताया, तो वो चीज़ को हम लोग बोलेंगे primary consumers, ठीके, छोटे- secondary consumers, तो secondary consumers क्या होते हैं, ऐसे जानवर होते है, secondary consumer, जो primary consumer को खाएंगे, क्योंकि यहाँ पे animals में primary consumer को खा रहता, अब primary consumers ऐसे छोटे-छोटे होते हैं, squirrel, frog, फिर आपके deer, ये सब जो होते हैं, तो secondary consumer के animals क्या करेंगे, ये primary consumers को अपना खाना बनाएंगे, जैसे इसमें क्या आ जो की होता है दोस्तों, टर्शरी कंज्यूमर, लेकिन इसको एक और नाम से जाना जाता है, टर्शरी कंज्यूमर को जाना जाता है दोस्तों, टॉप कंज्यूमर, तो टॉप कंज्यूमर, और इसको एक और नाम से भी जाना जाता है, जिसको बोलते हैं, प्री डेटर्स, क्यो प्रिडेटर्स बोलते हैं क्योंकि यह शिकारी जीव होते हैं, इनका काम यह शिकार करके खाना है, तो बेसिक लिए अगर बात करूँ, जैसे टर्सरी कंजूमर जो नाम है, तो टर्सरी वाद या करेंगे, सेकेंडरी कंजूमर की अनिमल को खाएंगे, या नहीं कि अब इसमे टर्सरी में आ जाएंगे, तो यह थे हमारे एनिमल के कैटेगरी में, ठीक है, और वही मैं फाइनली बात करूँ, दोस्तों, डीकंपोजर्स की, तो डीकंपोजर्स में कोन आ जाएगा आगे, दोस्तों, यहाँ पर सबसे इंपोर्टेंट जो दुनिया में चीज है, लेकिन इसको हम लोग छोड़ देते हैं हमेशा, क्योंकि हम उसको बुरा मांते हैं लेकिन कहीं नगे बुरा है, लेकिन वो अच्छा भी है, जिसका नाम है दोस्तों, माइक्रो और्गैनिजम्स, ठीक है, छोटे-छोटे-छोटे होते हैं, जो हमें दिखाई भी नहीं देते हैं, जो कहीं पर भी किसी के ऊपर भी जब ग्रो करते हैं तो उसको खाना खाते हैं और उसको खा के ख़दम कर देते हैं, सडा देते हैं, ख़दम कर देते हैं, क्यों जरूर ही है, क्योंकि हमारे में environment को balance करना, और एक तरीके से food chain को maintain करना, जो कि आम लोग आगे बताने वाले कि कै यह जो biotic and abiotic factors है, यह ecosystem से inter relate कर पाते हैं, वो सभी चीज़ में बताने वालो, तो उमीद करना हो कि यह चीज़ तो आपको clear हो गया होगा, जो मैं आपको बता रहता है कि what do you mean by ecosystem, ecosystem is all the blend, all the mixture of these things, क्या है mixture, ecosystem में दो factors होते हैं, abiotic and biotic, abiotic में इतने सारे physical and chemicals होते हैं, producers होते ह यह आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा, मैं पूरी उमीद करता हूँ, तो इसको मैं rough करता हूँ, अगला topic की तरफ जाएगे, जो कि यह structure, क्या अभी ecosystem का pattern था, क्या उसमें classification था, यह तो हमने देख लिए, structure कैसा होता है, कि यह जो biotic के में बारी factors से, यह inter relate कैसे कर पात होता है, और चीजे बस point twice पढ़नी होती है, और कुछ नहीं, बाकी जो पढ़ाई होती है, दोस्तों बहुत easy होती है, हम लोग बस आपस में मन में बना लेते हैं, कि हमें पढ़ाई करने मजा नहीं आता है, लेकिन आप ध्यान से देखोगे न, दोस्तों, पढ़ाई है कैसा तो चलो बात करते हैं, हम लोग structure की, ठीक है न, structure की अगर मैं बात करूँ, तो बहुत सारे इसे structure से ecosystem में आगर मैं बात करूँ, जो कि आपस में interrelate होते हैं, और आपस में एक दूसरे को help करते हैं, जैसे कि अगर मैं example के तर पर बात करूँ, कि हर दिन, each and every, जो biotic and abiotic factors है, यह दोनों आपस में क्या होते हैं, एक दूसरे के उपर dependent कहीं न, कहीं होते हैं, और जैसे कि abiotic factors की बात करूँ, हवा, पानी, sunlight, यह सभी चीज होते हैं, वो indirectly किसके उपर dependent हैं, मतलब biotic factors के उपर, biotic factors यारे जिदने भी plants से, animals से, microorganisms से, decomposers से, यह सभी न, सभी, जो है, कह यह दोनों चीज ही आपस में मिलते हैं, तब जाके हमारा ecosystem का जो balance है, और जो हमारा ecosystem का जो nature है, वो बना हुआ रहता है, तो किस प्रकार यह दोनों के बीच में interaction होता है, यह जानना ज़लू ही है, तो interaction कैसे होगा, जैसे मैंने बोला, कि क्या होता है, कि हमारा, जो abiotic factors होता है, उसमें क्या क्या आ जाते है, जैसे मैंने बोला, कि आपका हवा आ जाता है, पानी आ जाता है, तिक है, और sunlight आ जाता है, यह तीम चीज की मैं बात करूँ हो, फिलाल में, यह सबसे important चीज में consider करता हूँ, abiotic factors में, जैसे मैंने बोला, कि यह चीज आ गया, तिक है न, अ सबसे पहले उसका इस्तिमाल करेगा हमारे consumers, वो कौन इस्तिमाल करेगा, consumers जो लोग है, वो इस्तिमाल करेंगे, और consumers का मतलब, sorry, not consumer, mask कीजिएगा, दोस्तों, मुझे, कभी-कभी हम लोग, fast पढ़ाने के चक्कर में, आपको एक point यहाँ पे, मैंने गलती से skip करती है, but don't worry, मैं हूँ यहाँ पे, मुझे अपनी गलती का एसास हो गया, तो biotic factors में सबसे पहले जो होंगे, वो होंगे producers, consumers तो बाद में आएगे न, सबसे पहले तो produce करेगा, कोन produce करेगा, producers में मोलते हैं हम लोग plants, तो जितने भी plants होंगे, वो क्या करेंगे, और biotic factors जैसे की हवा, पान यह तीनों चीज का इस्तेमाल कोन करेगा, दोस्तों, मुझे बताओ, plants करेगा, क्योंकि plant एक ऐसा चीज है, जो हवा भी लेता है, carbon dioxide, हवा मतलब क्या, carbon dioxide, gas लेता है, पानी लेता है, जमीन से और sunlight लेता है, और उसके अंदर, खुद के अंदर chlorophyll pigment होता है, तो उसके help से वो लेगा, वो कौन होगा, consumers, कौन लेगा, consumers, लेकिन consumers में भी कौन लेगा, सबसे पहले कौन लेगा, consumers में, जो हमारे पहले टाइप की animal है, जिनका नाम है, दोस्तों, primary consumer, तीक है न, consumer में भी कौन, primary consumer, जैसे कि example से हमारे कोई भी घास खाने वाले, या फिर पेड़ पोजे, fruits, flowers खाने वाले animals, जैसे कि आपके deer हो गए, grasshoppers, frog हो गए, चोटे-चोटे-चीव हो गए, squirrels, rabbit, यह सभी चीज होते हैं, यह सभी इसके अंदर आ गए, तो यह होगा हमारा सबसे पहला category, यानि कि अवाटिक factor से energy producers, या फिर plants को मिली, उसके बाद मिली consumers, या फिर primary consumers को, अब यह यहां से energy कौन लेगा, यहां से भी कुछ लोग energy लेंगे, कुछ लोग है यहां पर जो पीछा नहीं चोड़ेंगे, आसानी से, तो कौन लेगा, यहां पर energy अगर मैं बात करूँ, तो यहां पर आजाएंगे हमारे again consumer, लेकिन कौन से वाले consumer आएंगे, यहां पर आजाएंग ग्रास ओपर घास खाते हैं, तो ग्रास ओपस नहीं खाया, अब ग्रास ओपस को कौन खाएगा, secondary consumer, let's suppose मैंने बात कर लेगा, फ्रॉग खा रहा है उसको, तो secondary consumer को कौन खाएगा, again यहां पर आगर मैं बात करूँ, तो उसको खाएंगे tertiary consumer, तो tertiary consumer में कोन आजाएगा, तो tertiary consumer में कोई आजाएगा, यहां पर आगर मैं बात करूँ, तो यहां पर बीच में क्या आजाएगे, decomposers, तो उसको खा के सवाके खतम कर देंगे, and decomposers क्या करते हैं, फिर से अबाइटिक factors को रिलीज करते हैं, कैसे मैं बताता हू, ध्यान से देखो, यह हो गया मारा cycle complete, एक interaction है, herbatic factors और biotic factors के बीच का interaction है, किस प्रकार हो रहा है, देखो यहां पर, ध्यान से, सबसे बेले, herbatic factors तो दुन्या ने, nature ने हमें खुद ने दिया है, ठीक है, हवा, sorry, हवा, पानी, light जो है, वो खुद ने दिया हुआ है, nature से मिला हुआ है, ठीक है, तो यह हवा, पानी का इस्तेमाल हमारे producers, जो है, plant बहु करते हैm, उससे energy इंको मिलती है, इनको जो खायेगा, consumers, primary consumers, उनको energy मिल गई, उनको जो खायेगा, secondary consumers को energy मिल गए, उनको जो खायेगा, tertiary consumer को energy मिल गई, tertiary consumers ऐसे होते हैं, जिनको कोई खा नहीं पाता है, या फिर मैं एग्जांपल मैंने लेकिन इगल आवा में उड़ती है तो उसको खाता नहीं न उमली को शिकार करें ने है बढ़ी चिड़िया होती है ठीक है ना इगल तो क्या हो जएगा जब उसका एज़जाएगा तो वो आटोमेंटेकली अलोग मर जाते हैं मर जाने के बाद कहा जाएगे जमीन के उपर गिर जमीन के ऊपर जहाँ पि about whether to give I hope कों खाएगा उसको डीकॉंपोजरर्जाने चोड़े छोडे-चोडे micro-organisms को खांगे सड़ाएंगे and सब सड़ता है दोस्तों आपने नोटीस किया होगे कि जब भी कोई लाश यानि कि जो कोई डॉग मर गया है लेकिन ग्यास वहीं से रिलीज हो रहा तो कहीं नेगा इंडी कप मोज़स फिट से अभी से अभी से बता दिया तो दाट इस दे इंट्रेक्शन बिट्विन अभी से अभी से बता दिया तो देखा जाए तो त्यरा जो कि आपस में एक दूसरे से इंटर्डेपेंडेंट है यह तो जच्ट एक कैजूल इंपोर्टेंट एक्जामपल था लेकिन अब फिर भी अगर दिमाख लगा होगे सोचोगे तो ऐसे दुनिया में बहुत सारी चीज़े हैं आप खुद भी देख लो अगर आप खुल हो यानि कि आपको जो खाना मिल रहा है वो कहीं ने कहीं एक प्लांट से आ रहा होगा या तो कोई आइनिमल से आ रहा होगा आप वेजिटेरियन हो तो आपका खाना जो है प्लांट से आ रहा है आप नॉन वेजिटेरियन हो तो आपका खाना कोई जानवर से आ रहा है तो यह स इसमें biotic factors responsible है जरूरत है लेकिन abiotic factors जो होते हैं यानि कि जो इक तरीके से पेड़ पौदे हैं हमारे biotic factors लेकिन abiotic factors जैसे हवा, पानी और sunlight जो हैं जमीन, मित्टी, soil ये सबी चीज abiotic factors में आते हैं, minerals, ये सबी चीज, salts ये सबी चीज भी हमारे लिए उतना ही जादा जरू है, clear है, तो उमीद करता हूँ कि ये भी चीज आपको बहुत ही easily समझ में आ गया होगा और कुछ भी इसमें परिशानी हुई नहीं होगी, बहुत ही basics and casual सा, यहां पे consideration हम लोगों करना था और उमीद करता हूँ कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा, कि कि बहुत टाइप के ecosystem मिलते हैं, चाहे वो पाली के अंदर का ecosystem हो, चाहे वो जमीन के उपर का ecosystem हो, चाहे वो हवा का ecosystem हो, हर एक जगा का ecosystem अलग अलग होता है, और इसी हिसाब से biotic and abiotic factors मिल जूल के आपस में रहते हैं, so that यह जो nature है, वो आगे बढ़ता रहे, और हमारा जो lifestyle है, वो उसके इसाब से वहाँ पर abiotic factors होते हैं, और यह जो living organisms होते हैं, वहाँ पर रहते हैं, तो जो specific ecosystem होता है, वहाँ पर बहुत सारे अलग-अलग areas को develop करता है, वो जो बड़े-बड़े ecosystem होते हैं, लार्ज ecosystem को बोलते हैं हम लोग biomes, तो biomes generally दो type के होते हैं, एक होता है land biomes, द आज के लिए इतना है था दोस्तो, बस आपका lecture यहीं बे मैं stop करूँगा, क्योंकि दोस्तो बहुत सारे चीज़े बताया, पहला lecture था, introductory lecture था, बहुत सारे चीज़े आपको समझ में भी आ गए होगी, लेकिन बहुत सारे biomes के जो पार होते हैं, यानि के जमीन के उपर किस त आपको होता है, तो कैसा लगा है दोस्तो, हमारा आज का यह lecture वीडियो, प्लीज आमें comment करके बताहिए का अपनी राय और suggestion जरूर से दीजेगा दोस्तो, और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है, useful लगा है तो प्लीज वीडियो को like कीजेगा, share कीजेगा, आपने सारे फ्रेंड्स लोगो फटा फट से share कर देना, अगर आपने भी तग इस चानल को subscribe नहीं किया है, तो फटा फट से हमारे इस चानल को भी subscribe कर देना, सापने bell icon को hit कर देना दोस्तो, ता कि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे, आप लोको notification मिलती रहेगी, ठीक है आएंगे, आएंगे!